वेलकम तो दिस निव लेक्ट्टर नाव इन इन इस लेक्ट्टर आम गोई तो शो यू दो इस्वेशन्स अप मिस्लीनिस एक्साइज टेक्स्ट बुक की जो मिस्लीनिस एक्साइज है उसमें मैं आपको बड़े इंपोर्टन क्वेशन्स जो है उनको मैं यहां पर सौलू और बागी सवालाग जो उसमें रहेंगे वो आप फिर खुद भी कर सकते हैं और जो तब भी नहीं आएगा वो आप मुझे कम्मुनिकेट करके मैं आपको दिखा सकता हूं जैसे मैंने मिस्लीनिस एक्साइज का कॉश्टन नमबर टू लिया पहला मैंने ने लिया फर्स्ट हें आपको पता है साइन किए पर ब्रौ यहां पर पर हैं और न में 6000 फिर हुम फीर्सूर्ञ हे उwn हैं फिर गॡए संक को सिंप्लीफाय करेंगे लिगी सिस्ट्रुब singular है Сबोसव एक सिक्समाल मैं धूसदो फश्ट छीज ऑव इक सेन ए कॉम लेता हूं यानिम थाने मैं सा और मैं cos x भी common लोंगा, अंदर रहेगा 3 sin x एक ही, minus 6, 6 cos 4 x ओले हैं, फिर से मैं 3 भी common ले सकता हूं, 3 sin x cos of x, जब मैं 3 common लेता हूं, it will be sin x minus 32006 cos 4 of x, and this will be your answer, तो simple differentiation, इस वक ये और ये अलग-अलग दो चीजे हैं, इसको अलग differentiation किया, इसको अलग differentiation किया, और आपका रिजल्टा आपके है, ठीक है जो, now I will come to the question 4, 3rd मैंने फिर से नहीं रिखाया, 3rd is very simple question that you can do yourself, now this is the question, ठीको इस पे हम, इस सवाल को हम 2 इसे करते हैं, हम लिखेंगे, let z be equal to x root of x, मैं इसको z के बराबर रखता हूं, तो z बनेगा x raised power 3 by 2, लिखें, x root x is 3 by 2, you know how it is 3 by 2, because x का power 1 by 2 है, इसका power 1 है, so 1 plus 1 by 2 becomes 3 by 2, अब मैं पहले इस चीज़ की differentiation करता हूं, d z by dx is equal to 3 by 2 down, x raised power 3 by 2 minus 1, that is 3 by 2, x raised power 1 by 2, that is 3 by 2 under root of x, लिखेंगे, ऐसे होगे हैं, ये इसकी differentiation होगे, यानि ये आगे मेरे पास d z by dx, right, I'll call it first, अब मेरा जो question है, ये वापस में लाता हो नीचे, it will be y is equal to sine inverse of, what is x root of x, x root of x is z, तो मैं इसका नामजाट रखता हूं, now after that, what is d y by d z, यहां से differentiation, this is 1 over under root of 1 minus z square, लिखेंगे, ऐसे होगे हो, right, उसमें मैं z को अपना value वापस लगाता हूं, under root of 1 minus, जब मैं z का value वापस लगाऊंगा, x raised power 3 by 2, because that is x raised power 3 by 2, x raised power 3 by 2 का whole square, जो है, वो बनेगा x cube, क्योंगा, देखें, x raised power 3 by 2 का, जब मैं whole square करता हूं, ये cancel होट जाके लिए, जब मैं यहां पर आता हूं, देखें, मुझे असल मैं निकालना है, y की differentiation with respect to x, यानि मुझे असली निकालना है, dy by dx, जब मैं dy by dx निकालना हूं, मैं यहां लिखता हूं, dy by dx is equal to dy by dz, into dz by dx, that is, what is dy by dz? dy by dz is this thing, so it will be 1 upon, under root of 1 minus x2, into dz by dx, यह दिखें, dz by dx, that is 3 by 2 x raised power 1 by 2, that is 3 by 2 under root of x, so यहां लिखेंगे, 3 by 2 under root of x, अब हम ऐसे कर सकते हैं, 3 by 2, सामने लाएंगे, इसके ओपर भी root है, इसके ओपर भी root है, तो एके root रख सकते हैं, we can keep it one single root, ओपर x, और नीचे 1 minus xq, and this is your answer, देखें, किस तरीके से हमने, इसको differentiate किया, यहने इसके बाद, यहां पर, मैं इदर आ गया, यही आपका dy by dx है, इस question number 4 का, यहने इससे, हमारा question number 2, question number 4, मिस्ली ने से, इससाइल, जियो डिफेंशिशन की है, वो दोनों question, सॉलू होगे, राइट, अब आईए आप, दूसरे सवाल पर, यहां पर question number 6, मैंने ले लिया, this is very important question, यह examination के लिए बहुत ज़रूरी है, यहां पर थोड़ा, understand भी करना है, कि यहां से, इस question को हम सॉलू करेंगे, जैसे, यह स्कॉट inverse of, under root of 1 plus sin x, plus under root of 1 minus sin x, divided by under root of 1 plus sin x, minus under root of 1 minus sin x, देखिए, इस सवाल जो है, मुझे इसको डिफेंशिशन करनी है, d y b d x, यहने x का value है, between 0 to pi by 2, यहने x का value दे सकते हैं, वो 0 से 90 तक ही दे सकते हैं, there are reasons for that, you know, inverse trigonometric functions, और यह inverse trigonometric function का ही question है, देखो मैं इसकी direct differentiation नहीं करूंगा, that will be very complicated, अगर मैं differentiation of y with respect to x, directly हां करूंगा, that will be a very complicated issue, so, in order to solve this, in order to find the derivative of this function, first of all, what I must do, I must simplify this, I will make it simple, जब इसको मैं simple बनाऊँगा, इसको मैं छोटी एक function बनाऊँगा, कि उस छोटी function को मैं differentiation करूंगा, अब देखें, कैसे मैं इसका यह कर लेता हूँ, अगर आपको याद है, आपने already inverse trigonometric functions पढ़ा है, एक chapter है, functions मैं, inverse trigonometric function, उसमें आपने सिर्फ इसको simple बनाया है, कैसे बनाया है simple वही चीज़ में यहाँ इस्तिमाल करूंगा, देखें, मैं लिखुँगा y is equal to cot inverse of, मैं लिखुँगा under the root of, देखें, इस बान की जगह मैं लिखुँगा, cos square of x by 2, plus sin square of x by 2, plus sin x की जगह मैं लिखुँगा, 2 sin x by 2, cos of x by 2, देखें ऐसे, फिर मैं plus लिखता हूँ, under the root of, यहाँ पर, cos square of x by 2, plus sin square of x by 2, minus twice sin of x by 2, then cos of x by 2, फिर बेखें को close करता हूँ, ठीक है, याने, मैंने क्या किया, थोड़ा गुद आप भी ध्याँ देखें, मैंने 1 की जगह लिखा, cos square theta plus sin square theta, because cos square theta plus sin square theta is always 1, और sin x को मैंने ब्रेक किया, half angles में, twice sin x by 2, cos x by 2, याने मैंने इस 1 की जगह ये लिखा, और sin x की जगह ये लिखा, यहाँ पर भी वही किया, यान की जगह ये लिखा, माइनस करके sin x की जगह ये लिखा, और नीचे भी मैं यही करूँगा, देखो, एक किनी फॉरॉंटी है इसना, इसना एक ही तरीका मैं यूज करूँगा, under the root of, cos square of x by 2, plus sin square of x by 2, plus twice sin of x by 2, cos of x by 2, then minus, under the root of, this is cos square of x by 2, plus sin square of x by 2, minus twice sin of x by 2, then cos of x by 2, ये क्या इसे मैं ने कर लिखा, ठीक है, ये जहां भी 1 है, मैंने cos square x by 2, plus sin square x by 2 लिखा, और यहां भी sin x है, मैंने उसको half angles में change किया, थोड़ा सा, मैंने इस तरह से लिखा इसको, लेकिन अब इसके बाद, मैं लिखूँगा, a square plus b square plus 2ab, ये formula बन लिए, a square plus b square plus 2a into b, that is a plus b का whole square, so that will be cot inverse of, this will be under the root of, cos of x by 2, plus sin of x by 2 का whole square, ये ऐसे बन जाएगे, और ये बनेगा यहां से, इसमें भी लिखा, cos of x by 2, माइनस sign of x by 2 का whole square, ये different formula बन जाएगी, कि यहां minus है, और नीचे भी बिलकुल यही चीज़ होगा, नीचे भी ऐसे होगा, that will be, cos of x by 2, plus sin of x by 2 का whole square, और यहां पर भी मैं ऐसे ही कर लेता हूँ, cos of x by 2, minus sin of x by 2 का whole square, देखें, ऐसे, और बेकेट में close कर लेता हूँ, अब मैं क्या काम करता हूँ, square root cancel, square root cancel, square root cancel, square root cancel, और इसके बाद, y is equal to cot inverse r, अब थोड़ा सा ध्यान देजिए, cos x by 2, plus sin x by 2, root के बगए, cos x by 2, minus sin x by 2, root के बगए, sin x by 2, sin x by 2, cancel हो जाएगा, cos x by 2, or cos x by 2, बन जाएगा, twice cos of x by 2, whole divided by, अब cos x by 2, cos x by 2 cancel, minus minus plus हो जाएगा, sin x by 2, sin x by 2, will become twice sin of x by 2, और इसके बाद में, ये 2 or 2 cancel कर लेता हूँ, it will be cot inverse of cot of x by 2, right, cot inverse of cos by sin becomes cot, cot and cot inverse will get cancelled, और it will be x by 2, ये आपका जो सवाल बन लिया, वो बन लिया, y is equal to simply x by 2, y is equal to x by 2, ये जो इतना बड़ा question था, इसको हमने reduce किया, ये simply y is equal to x by 2 बन लिया, ये कैसे हमने इसको simply ये बना लिया, इसके बाद मैं अब इसकी differentiation करता हूँ, what is the differentiation, differentiation of y in respect x, x by 2 की differentiation है 1 by 2, ये इसका मतलब है, इसकी differentiation आगे 1 by 2, but this has been obtained from this, that means this पूरे function की differentiation है 1 by 2, देखो कैसे हमने ये question किया, हमने किस तरह से पहले इसको simple बना दिया, simple तो यहां तक हमने simply इसको simple बना दिया, और simple बनाने के बाद हमने इसकी differentiation x by 2 की differentiation, x के 1 और 2 ऐसे रहेगा, so 1 by 2, so ऐसल में ये ऐसे है, 1 by 2 into x, 1 by 2 ऐसे, x की differentiation 1, वही 1 by 2 है, इसका मतलब है, इस function की differentiation 1 by 2, ये मैंने लाया कहा से, ये मैंने इस का लाया, तो इसकी differentiation 1 by 2 है, right, this was your question, that is question number 6, ये थोड़ा बड़ा question था, और important भी है, अब आई आप इस वाले question पर, that is question number 10, इसी exercise का, x raise for x, x raise for a, a raise for x, a raise for a, देख़े, ये एक, दो, तीन, चार functions है, अलग-अलग, plus है इनका, तो हम इनकी differentiation अलग-अलग करेंग, इसकी अलग, इसकी अलग, इसकी अलग, इसकी अलग, देखे, मैं अगर रखूगा, इसका नाम u, इसका नाम v, इसका नाम w, और इसका नाम से थी, तो जब मैं भी differentiation करनी है, तो dy by dx will be equal to, du by dx, plus dv by dx, plus dw by dx, and plus dt by dx, देखे, ऐसे आजाएगा, right, so, इसका नाम मैं रखता हूँ first, इसका नाम मैं first रखता हूँ, अब मुझे बताएगे, what is u, u is x raised power x, v is x raised power a, w is a raised power x, and p is a raised power a, अब मैं इसकी अलग-अलग differentiation करूँगा, देखे, यहां मैं u को दिफरेंसेशिन करूँगा, with respect to x, पहले function, u को मैं differentiate करूँगा, with respect to x, v को मैं differentiate करूँगा, with respect to x, w को मैं differentiate करूँगा, with respect to x, और t को मैं differentiate करूँगा, with respect to x, लेकिन जब मैं इसकी तरफ देख रहा हूँ, यह variable raised power variable है, आपको पता है, जब भी हम variable raised power variable type के questions, स्वालू करते हैं, हम taking log on both sides करके, इसको रिफिशन करके, यह variable raised power constant है, यह constant raised power variable है, और यह constant raised power constant है, यह इनका नेचर हरे एक function का नेचर totally different है, जैसे मैं इसकी differentiation करूँगा, d u by d x, and you know, इस differentiation is x raised power x into 1 plus log x, अगर आपको पता नहीं है, you can swallow it, आपको पता है, taking log on both sides कर, अब d way by d x, इसका क्या होगा, यह तो यह है, x raised power a, a down, a raised power 1, because it is variable raised power constant, power down, power a come, अब यह लूँगा, d w by d x, यह तो है constant raised power variable, that is a raised power x into log of a, और यह last वाला है, d p by d x, यह तो दोनुं constants है, constant raised power constant is constant, and the differentiation of constant is 0, अब यह values मैं जालता हूँ, इसमें, first में, use in first, देखे कैसे, मैं लिखूँगा, d y by d x will be then equal to, बताए, d u by d x, वो तो यह चीज़ है, होगा, x raised power x into 1 plus log of x, उसके बाद है, d v by d x, that is a x raised power a minus 1, उसके बाद है, d w by d x, that is a raised power x into log of a, और उसके बाद है, last, d 3 by d x, that is equal to 0, so this is the answer, so the answer is this function, so the answer is this, is the total answer, देखे को कितना सिंप्ल कॉष्चन था है, यह मैंने आपको स्वाब किया, देखे आप एक और स्वाब किया, यह आपको खूद करना है, यह मैं नहीं दिखा हूंगा, लेकिन एक बात मैं बताना चाहता हूं, इसका मैं आपको हिंट देता हूं, देखे हिंट कैसे, y is equal to, इसका नाम आप u रखो, और इसका नाम आप v रखो, करो आप different session of dy by dx, that will be du by dx, plus dv by dx, राइट यह इसका नाम first रखो, अब लिखे पहली function है u, u है x raised power x square minus 3, और दूसरी function आपकी v है, यह variable raised power variable है, you know once there is a variable raised power variable, that is taking log on both sides, इसमें भी है variable raised power variable, that is taking log on both sides, so इसमें हम taking करेंगे log on both sides, so it will be log of u is log of x raised power x square minus 3, that is log of u is x square minus 3 into log of x, right, अब हम differentiation करेंगे, log u की 1 by u, u की du बेट इसका u into v सिदाई, और इसमें भी हम यहां से लिखे, log of v is equal to log of x minus 3 raised power x square, that is log of v is x square log of x minus 3, इसमें भी लॉग v की differentiation बिल्कुल 1 by v, dv by dx, और इसका u into u बेट उसका, हमारे पास dv by dx भी आएगा, और हमारे पास du by du by dx भी आएगा, तो हम दोनों इसमें डालेंगे, और हमें dy by dx का वाली में जाएगा, और यह तरीका है, इसको solve करने का, देखे, कैसे मैंने यह question number 11 भी solve किया, and this is how to rule, but you have to proceed, यह वही आपको खुद करना पड़ेगा, अब आएए, question number 13 भी, 13 question का है, very important question, इसको हम कैसे differentiate करेंगे, how to find dy by dx, देखो, एक तो तरीका है, सीधा differentiation करो y को with respect to x, इसकी differentiation तो आपको पता है, sine inverse of x की, इसकी भी आप कर सकते हैं, तो आपका answer मिल जाएगा, थोड़ा वो lengthy हो जाएगा, हम इसको थोड़ा reduce करते हैं, कैसे करेंगे reduce, मैंने आपको बताया है, inverse trigonometric में, अगर आपको 1 minus है, आप लगा दो, y is equal to cos of theta, what is theta, that is cos inverse of x, so what about the question, y is sine inverse of x, ऐसी ही, then sine inverse of under root of 1 minus cos square of theta, मैंने x की जगा लगा है, cos theta, तो आपको मिलेगा, y is sine inverse of x, plus sine inverse of sine theta, क्यों, 1 minus cos square theta, become sine square theta, square and root will yet cancel, so it will be sine of theta, sine and sine inverse cancel हो जाएगा, so y is equal to sine inverse of x plus theta, that is y is equal to sine inverse of x plus theta, what is theta, theta is cos inverse of x, so you write here cos inverse of x, देखे कैसे मैंने क्या, तरीक का लेको मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पर, इस सेकंड पार्क में, x की रगा लगा है cos theta, उससे बना 1 minus cos square, वो sine square होता है, square root cancel, sine sine inverse cancel, theta हैगा, मगर theta का value है cos inverse of x, अब हाँ की पस सवाल बन गया, y is sine inverse of x plus cos inverse of x, now remember, inverse trigonometric functions, what is sine inverse of x plus cos inverse of x, and you know that is simply pi by 2, see, you remember, sine inverse of x plus cos inverse of x is always equal to pi by 2, so this is pi by 2, so what is the differentiation of now pi by 2, the differentiation of pi by 2 is 0, because it's a constant, that means the differentiation of this function is 0, but this function has been obtained from this function, that means the differentiation of this function is 0, दिको हम क्या करते हैं actually, हम ये सवाल जो है, ये जो बड़े-बड़े questions है, inverse trigonometric function के, हम उनको reduce करते हैं, हम उनको छोटा बनाते हैं, हम धरे differentiation नहीं करते, हम फिर उस छोटे part की differentiation करते हैं, जैसे मैंने आपको ये लिखाया, has been obtained from this function, that means differentiation of the original function is 0, इसका मलब हम इसकी differentiation is 0 है, देखे, तरीका क्या है, क्या मसला है, किस तरह से solow करना है, ये बैठके, आपको ऐसे सवाल भी करने पढ़े हैं, अब आई हैं आप एक और सवाल पर देखे, तिस question number 14, मिसलिए से exercise, again, question number 14, हम इस सवाल को सॉलो करने से पहले, थोड़ा भूद पहले संप्लिफाइ करता है, थोड़ा संप्लिफाइ करता है, क्योंकि ये implicit function है, इसको थोड़ा और स्प्लिफाइ, अडरूट है वगरा है, इसको खत्म करने की कोशिश करेंगे हम अडरूट उसको, देखे हम लिखेंगे, x अडरूट आफ 1 प्लस y, is equal to minus y, अडरूट आफ 1 प्लस x, मैंने इसको इदर shift किया, और स्कारिं बोट साइज करते हैं, तो ये x स्कार बन जाएगा, 1 प्लस y, और यहां से बन जाएगा, y स्कार इंटो 1 प्लस x, फिर आप multiply कीजिए, x स्कार प्लस x स्कार y, is equal to y स्कार प्लस y स्कार अफ x, फिर आप इदर shift कीजिए, x स्कार माइनस y स्कार प्लस x स्कार य स्कार प्लस y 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 स्क x plus y plus x y is equal to 0 this will give you y is equal to x and this will give you y plus x y is equal to minus x अब आप y common लिजे so you will get y common करके 1 plus x is equal to minus x that means y is equal to minus x upon 1 plus x देखे दो चीजा आथे यहां से मैं इधर चला दिया यहां आगे एक y is equal to x और यहां आगे y is equal to minus x upon 1 plus x थोड़ा बहुत और ध्यान देजे क्या मैंने यहां किया squaring both sides करके यह चीज़ फिर मैंने x minus y x plus y इसको लिख दिया फिर x minus y मैंने comma लिया फिर दो चीज़ों का product अगर 0 है इधर first factor is 0 और the second factor is 0 if first factor is 0 if second factor is 0 तब y plus x by minus x ते बराब होगा तो y का value यह चीज़ा चाहएगा ठीक है जो दो functions है अब मुझे actually prove करना है इसकी differentiation यह है पहले में यहां से differentiation करूँगा इस वाले हिसी की dy by dx कितना आएगा एक answer तो यह भी है कि differentiation is 1 but हमें वो चीज़ प्रोव नहीं करना है हमें कुछ और prove करना है हमारा एक answer आगे है dy by dx is 1 but he says prove that dy by dx is this thing तो हमारा एक और पार्ट है सवाल का हम इस पार्ट से भी हम differentiation कर सकते हैं जरब कीजिए आप differentiation आप minus बाहर रखिए इसको आप u by d method use कीजिए यह आएगा 1 plus x था whole square 1 plus x ऐसे ही उपर वाले x की वान फिर x ऐसे ही नीचे वाले की वान तो आएगा minus times 1 plus x minus x divided by 1 plus x का whole square x on x cancel this is minus 1 upon 1 plus x का whole square देखें कैसे हो यह so dy by dx is this thing कुली ताप को दिखाना था that is minus 1 upon 1 plus x का whole square यह किस वाली हिसे से आया answer हमारे second part से हिसा है हाँ अगर है कहता prove that dy by dx is 1 वो भी हम कर सकते थे dy by dx is 1 but he says prove that dy by dx is this वो तो दूसरे वाले हिसे से आया इसलिए हमने इसका second part वाले हिसा भी differentiate करके वहां से हमारे actually 2 answers है but he says prove that dy by dx is minus 1 upon x plus 1 का whole square यह तरीका है इस question number 14 को सालो करने का देखे अब एक और बात है मैं एक और सवाल ले रहा हूं that is question number 18 very important question f x is more x cube show that f double dash x exists for all x real and find it यानि हर एक real number पर इसकी differentiation possible है लेको मैंने आप एक चीज़ और कर सकते हैं लेकिए आप differentiation 0 पर भी निकाल सकते हैं what is f dash of 0 उसके लिए मैंने आपको पता है limit h tends to 0 f of 0 plus h minus f of 0 divided by h कि यह वाला limit निकालना है और यह वाला limit h tends to 0 minus f of 0 minus h minus f of 0 whole divided by mindset यानि अगर आप यह दो limit निकालेंगे इसके ठीक है न तो आपको दोनो limit बराबर आ जाएंगे आप ने पढ़ा है mod x की differentiation अब mod x की है तो mod x cube है तो आप इसको 0 पर दिखा सकते हैं कि यह differentiable है कि नहीं है ठीक है लेको mod x जो होता है खाली mod x वो differentiable 0 पर नहीं है आपने देखा कि mod x का graph ऐसे होता है इसलिए वो 0 पर differentiable नहीं है लेकिन mod x cube differentiable है 0 पर यह दोनो limits इसके बराबर आए जाएंगे आप चेक कर सकते हैं तो यह part आप खुद करेंगे What I will do I will write mod x का whole cube होता है basically x cube मगर ताब when x is greater than 0 यह होता है minus x cube when x is less than 0 अब जरह यही तो है f x अब जरह इसकी differentiation करने है What is f dash of x f dash of x will be इसकी differentiation होगे 3 x square यह x is greater than 0 इसकी होगे minus 3 x square when x is less than 0 फिर से और differentiable differentiation करने है double so what is the double differentiation double differentiation is इसकी differentiation 6 x when x is greater than 0 इसकी minus 6 x when x is less than 0 so this is our answer so this is how to differentiate double differentiation कैसे हम करते है greater than 0 के लिए इसका यह answer है less than 0 के लिए इसका यह answer है greater than 0 के लिए suppose आप x का value 1 देंगे तो 1 लगा दीजे यहां पर ठीक है यह आएगा value अगर आप 2 लगाएंगे 3 लगाएंगे 4 लगाएंगे तो आप यहां लगाने है तो values आते रहेंगे जब आप less than 0 देंगे तो यहां लगाने है ठीक है और 0 पर भी आप चक कर सकते है double differentiation double differentiation is 0 कैसे आप चक करेंगे से f double dash of 0 कैसे करेंगे आप उसमें आप लिखेंगे फिर से limit h tends to 0 positive f dash of 0 plus h minus f dash of 0 whole divided by h फिर औरे f double dash of 0 is equal to limit h tends to 0 minus f dash of 0 minus h minus f dash of 0 whole divided by minus h यह भी कर सकता है लेकिन उसके आप double इसके वाकर यहां dash लगाएंगे यहां single बारे निकाएं single differentiation इसके यह है उसके यह चीज़े आप लेंगे फोड़ा वाक इस सवाल को आप देख सकते हैं कि यह आप कर लो यह तो मैंने generally दिखाया आपको जनल तो मैंने दिखाया है लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप इसको 0 पर भी चट करिये 0 पर single differentiation और 0 पर double differentiation उसके यह यह चीज़ आप लागें इन limits को निकाल के आप देख लो कि इसमें क्या बन जाता है क्या होता है whether it is differentiable at 0 or not of course it is differentiable at 0 I know that but you check it if the two limits are same then it is differentiable if here also two limits are same then the double difference at 0 also exists but at other points it is differentiable different differentiation exists at other points दो तरी का मैंने आपको तिखादेगे and this was your 18th question देख्या अप एक और बात है एक और बात है एक और question है, question 25 एक theoretical question है does there exist a function which is continuous everywhere does there exist a function which is continuous everywhere but not differentiable at exactly two points does there exist a function which is continuous everywhere but not differentiable exactly at two points justify your answer justify means we have to justify with the help of an example what I will do मैं आपको बताऊंगा पहले एक बात मैंने आपको graph दिखाया है mod x का graph ऐसे बता है this is the graph of mod x right यह mod x जो है यह आपको पता यह 0 पर differentiable नहीं है mod की differentiation 0 पर नहीं होती है mod x की खाली mod x की और मैं एक और graph बनाऊंगा अगर मैं यह वाले graph बनाऊंगा यहां 2 है तो अगर मैं ऐसे graph बनाऊंगा यह किसका graph होगा mod of x plus 2 2 पर इसका यह corner बनता है 2 पर यह बनता है यह 2 पर sharp करूंगा इसलिए 2 पर differentiation possible नहीं है यहां पर 0 पर यह sharp बनती है तो इसलिए यह poly function 0 पर differentiable नहीं है अगर हम दोनुं का graph इकटे बनाएंगे अगर हम ऐसे बनाएंगे graph ऐसे बनाएंगे यह बनाएंगे यह हो गया जी 2 point यह हो गया 0 point अब बताएंगे किसका graph है this is the graph of fx is equal to mod of x plus mod of x minus 2 so यह बनाएंगे यह बनाएंगे function यह इसका graph है पहले मैंने इसका graph यहां बनाएंगे फिर मैंने दोनुं graphs को club करके मैंने ऐसे graph बनाएंगे यह बनाएंगे यह किसका graph है अब यह इसवाली function बताएंगे अब यह function कहां differentiable नहीं है ? 0 पर और कहां नहीं है ? 2 पर क्या यह continuous है ? यह हरे जगा continuous है यह हरे जगा continuous है इसलिए यह हरे जगा continuous है this function is continuous everywhere but it is not differentiable exactly at how many points exactly at the two points so this is the answer so this is the function which is continuous everywhere but not differentiable exactly at the two points does there exist a function ? yes there exist many functions but he says illustrate with the help of an example so does there exist a function which is continuous everywhere but not differentiable at exactly two points so this is the function which is continuous everywhere but not differentiable exactly at the two points at zero par or two par so this function is not differentiable so this function is not differentiable at x is equal to zero and two so this function is not differentiable exactly at zero and two this is your solution to question number 21 आये अब एक और सवाल है आपका this is question number 22 question number 22 is determined की differentiation कैसे करते है अगर कोई function अगर कोई function determined form में है उसकी हम differentiation कैसे करते हैं वो तरीका है अगर मेरे पास y f x j x h x l m n a b c a determined है तो आपको इसकी differentiation करनी है और प्रूब करना है इसकी differentiation इसके बराबर है answer भी determined में ही दिया है इसने अब इसमें एक तरीका था मैं पहले इस determined को expand करता और expansion के बाद मैं उसकी differentiation करता है और थिर उसको वापस determined form में लिख देता लेकिर वो ज्यादा हो जाएगा लेंकी तो what I will do I will directly differentiate I will show you how to differentiate determined directly लेको determined की differentiation कैसे करते हैं हम लिखते हैं पहले 1st row की differentiation 1st row की differentiation है F-X, G-X, H-X आपको तो पता है डाश ही होता है बाकी ऐसे ही L, M, N और ABC ऐसे लेकिर फिर प्लस अब दूसरा अब पहला row ऐसे ही F-X G-X H-X ऐसे अब दूसरे row की differentiation L की differentiation 0 3rd row ऐसे ही ABC फिर तीसरा अब पहला row ऐसे ही F-X, G-X H-X दूसरा भी ऐसे ही L, M, N तीसरा row की differentiation 0, 0, 0, 0 देखे क्या किया मैंने मैंने 3 हिसे की इसको पहले मैंने 1st row को differentiate किया 2nd & 3rd को ऐसे रखा 2nd row को differentiate किया 3rd को ऐसे रखा 3rd को ऐसे differentiation किया because A की differentiation 0 B की 0, C की 0 because they are all constants L की 0, M की 0, N की 0 because they are constants GX की G-X HX की H-X इसलिबकर ने बहुत रहा इसलिबकर रहा 1st row is completely 0 ही इसलिबकर बहुत देखे गर dy by dx आगया वह तो इस दानस तको इसे सिंपल जभी आज के बाद आप डिफरेंसिशन तरहिए किसी देमिनट का आप इसको पहले फर्स्ट रोगो करो फिर थर्ड रिखो स्रीमिनट करो फिर फिर थर्ड को करो फिर सेमिन देखो and you will get the result और आपका answer directly determined रही है, इसलिए मैंने ये short cut किया, इसलिए मैंने ये short cut किया, इसलिए मैंने without expansion आपका determined को solo कर दिया, अब आई आप, एक और सवाल है, ये question 23 है, this is the last question, इस मिशलें से exercise का, देखो ये भी बड़ा important questions है, देखो कैसे हम इसको solo करते हैं, क्या ये बोल रहा है, why is e raised to power a cos inverse of x, x का condition दिया है, conditional function है, minus 1 से लेकर plus 1 तर, show that this thing equal to 0, इसमें देखो double differentiation है, single differentiation है, मुझे इस सवाल को solo करना है, यानि मुझे दो बार differentiation करना है, पहले में एक बाल करता हूँ, dy by dx, ठीक है, dy by dx is e raised to power a cos inverse of x, फिर power की, a i c, cos inverse की, minus 1 over under root of 1 minus x square, फिर मैं cross multiply करता हूँ, तो ये आएगा, under root of 1 minus x square, then dy by dx, it is equal to a raised power a cos inverse of x, ठीक, अब मैं squaring करता हूँ, ताकि ये root खत्म हो जाएगा, squaring both sides, it will be 1 minus x square, into dy by dx का whole square, इस e को, जब मैं ये देखता हूँ, देखो a i say, what is e raised power a cos inverse of x, that is y, तो मैं यहाँ ये लगाँगा, लेकिन उपर square करना है, because it is squaring, right, so this is 1 minus x square, into dy by dx का whole square, it is equal to a square y, now differentiate, again, अप्धी से difference, आप देखो, इसका u into v होगा, पहले इसको थोड़ा तो देख लिजा और मैंने कहीं, कुछ तो नहीं किया गलत वलद, आप देखो, कैसे मैंने, इसको देखेता हूँ, यहाँ तो ये root इदर चला जाएगा, यहाँ एसे रहेगा, यह तो y है, because this is y, लेकिन उपर square करना है, तो यह a square y square आजाएगा, it is a square y square, right, अब देखे, और इदेखे, इसका यह interview होगा, 1 minus x square ऐसे, इसकी difference, पावर डाउं, dy by dx, फिर पावर के बगाए, dy by dx की difference, देखे, और फिर प्लस, dy by dx का whole square, ऐसे ही, अब ब difference, it is minus 2x, then it is further equal, यह a square ऐसे, y square की difference, that is 2y, y की difference, फिर से dy by dx, right, अब मैं twice dy by dx कावर लेगा, यहाँ आएगा, यहाँ आएगा, 1 minus x square, then d2y by dx, 2, क्योंकि twice dy by dx मैंने common लिया, यहाँ आएगा, x into a खी dy by dx, क्योंकि मैंने, यह common लिया, break it close, उसके बाद, 2a square y into dy by dx, right, अब देखे, इसमें, देखे, यह 2, और यह 2 cancel हो जाएगा, यह dy by dx, और यह dy by dx, और यह dy by dx, कैंसल हो जाएगा, वहाँ क्या बचेगा, वहाँ into d2y by dx2, minus x into dy by dx, which is equal to a square into y, कुछ कीजे चक, देखे, इसको ऐसे करना चाहिए, देखे, 1 minus x square, d2y by dx2, minus x times dy by dx, is equal to a square y, यहाँ फे बाद शिफ्ट करके, इसको ऐसे लिख सकते है, minus, यहाँ से लिख सकते है, 0, क्योंकि मैंने इसको पिर यहाँ लाया, तो इसको यहाँ ला So, this is how to solve this question number 23. Now, with this, I have finished it, full differentiation, complete, all NCRT questions, from exercise 5.2, 5.3, 5.4, 5.6, 5.7, right, 5.8, मैंने नही दिखाई, उसके ले मैंने आपको कहा है, that is the separate rule, that is the rule's theorem and mean value theorem, that I will show you in the next lecture, and this is that.